हेलो फ्रेंट्स, कलर्फुल ट्रेट्स में आपका स्वागत है, आज हम बहुत आसान तरीके से ये मास्क बनाएंगे, इस मास्क की कटिंग और स्टीचिंग दोने ही बहुत आसान है, तो चलिए स्थार्ट करते हैं मैंने चौकोर कपड़ा लिया है, कपड़े की लंबाई और चौड़ाई 11 इंच है, आप इसे बड़ा बढ़ाना चाहें तो 12 इंच का ले सकते हैं, इसे हमें बीच से फोल कर लेना है, इस तरीके से बीच से फोल करेंगे, अब एक बार और हमें फोल कर लेना है, यह देखें से तरीके से फोल्ड करेंगे है और नीचे का जो नुकिला भाग है उसे नीचे रहेंगे यह जो कॉर्णव है वहां से हमें मेजरमेंट लेना है यहां से 5 इंच पर मार्किंग करेंगे और दूसरे साइट भी हम पांच इंच पर मार्किंग करेंगे अब इसका सेंटर मार्क कर लीजे अब दोनों सैट जो हमने पांच इंच वाला निशान लगाया है उससे कुलाई में इसे मिला लेना है अब इसकी कटिंग कर लेंगे यह नीचे वाला जो कोने का भाग है वहां पर हमें एक इंच पर कटिंग करनी है तो इंच टिप को सिधा रखे जहां पर एक इंच आज है सिधा मिला कर कटिंग कर लेंगे अब जो फोल्ड वाली साइड है वहां बीच में हमें आधा इंच की गुलाई देनी है आधा इंच पर मार्क करेंगे हाफ इंच और इसे गुलाई में मिला लेंगे अब इसकी भी कटिंग कर लेंगे और यह मास्क की कटिंग हो गई है कटिंग भी बहुत आसान है और इसकी सिलाई भी बहुत आसान है इसे खोल लेंगे दोनों सीधे भाग अंदर की साइड रहेंगे इसके उपर दूसरा पीस रखेंगे और यहां से लेकर यहां तक हमें सिलाई करनी है यह देखिए मैंने सिलाई कर ली है अब हमें छोटे-छोटे से कपरे में कट लगा लेने है ध्यान रखना है कि सिलाई ना कटे तो इस तरह कट लगाने से मास की फिनीसिंग बहुत अच्छी आती है कि यह अब जो एक एकज़े हाली साइड है दोनों को पकड़कर इस तरह से मिला लेना है अच्रा अच्छी से मिला लेंगे शिपी अधह हम यहां से लेकर दूसरे किनारे तक हम इसे सिदा करनी है, जो साइड वाला की कीणच वाल पाट है हुआ से लाइं करनी है सिधा कर लेंगे तो इसे सिधा हो गया है इसको अच्छी तरह से आयरेंड कर लेंगे जिसे शिलाई एची तरह से बैट जाएगी अब इसमें हमें इलास्टिक लगाना है तो लगभग सबाची इंच की माँआ इलास्टिक ली है और कपरे को हमें थोड़ा सांदर की साट पोल्ड कर लेना है और इसमें इलास्टिक रखेंगे और इसके उपर हमें सिलाई कर लेना है इस तरीके से लास्टिक को रखते वे सिलाई कर लेंगे देखे मैंने सिलाई कर ली है और कितना सुन्दर सा ये मास्क बहुत आसान तरीके से बन कर तियार हो गया है तो यह थास का वीडियो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जुरू बताइएगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजेगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद